मादे विष्चिल फरनीचर गंगापूर बिल्वाड़ा रजस्तान इसके अंदर लाइटे चल दी रेगो अलागला यह पेकिंग वाला सिस्टम है यह इदर का मेन वाला पाटेशन है मादेव गुल्पी आसक्रीब यह क्यों पूरा पेकिंग वाला टेमबू है यह रेलिष्टे इसके अंदर भी सेंसी कटिंग है सब में लाइटे चलती है यह नईया टेमबू टाटा एस यह पेकिंग वाला सिस्टम खुलता है यह साइड का बेगराउंड है यह पूरा पेकिंग वाला सिस्टम है टेमबू के ओपर पेस्टो खोलना यह खूल गया कई भी मेले एले में जाओ तो पूरा फेक कर दिया कोई डिक्कत नहीं है लोग लग जाता है और यह वाले भी खुलता है अंदर से खुलता है यह यह इदर से खुलता है इदर लग रहा इस्टो पर अब मैं आपको बताऊंगा अंदर का डिजाइन डेकोरेश्चन लाइट डेकोरेश्चन यह उल्टा सत्का डेकोरेश्चन है अब दो इस्पीकर लगे हुए चार छोटी लाइट रंगीन दो वाइट बड़ी वाली है आपको बताऊंगा गल्ला कहां पर रहता है अब यह पर रहता है यह दोनों गल्ले का ड्रोव पेस्टे रखने के लिए है और यह अंदर का यह कोटा है इसके अंदर कुछ भी सम्मान रख सकते हैं यह खुलने वाला बेस को खूलना कि छोड़ों यह पंप लग रहा है कि यह ओट्रोमेटिक उपर हो जाता है अब भी लगा दो इसको इसके अंदर कुछ पर सम्मान रख सकते हैं अंदर बहुत गुंजाइश यह अंदर का यह अंदर का ब्यक्राउंड है अब यह आपको बताना जाता हूं किसका टेंबू है उसे मुलागात करता हूं प्या इदर देखो यह टेंबू आपका है कहां से आयो मैं नाप्पूर महराष्टा से नाम क्या है कहां से बनवाया है महादेव स्टील फर्नीचर वील वड़ागंगा पुर्टा टेंबू कैसे बना आपका टेंबू तो बहुत बढ़िया टेपोरेशन में इसका और लाइट वाइट बढ़िया है मस्त लग रहा है मतलब पसंद आया इस तरीके से मैं चाहता था कि मेरी टे कि अंदर का बेक्राउंड है यह इदर इन्वेटर चार्ज करने का सिस्टरम है यह उपर पलक लगता है एंसी भी है करेंड नहीं आता है नीचे गिर जाती है कोई दिखत नहीं है इसिक अंदर टी कि उपर यहां पर तम आखा को आदा है यहांपर एक खाले जगे में फ्री रखा आदा है